बिस्मिल्ला रह्मान रहीम अस्सलाम वालेकूम आज हम डिसकस करेंगे एक्सरसाइज 8.4 क्वेस्टिन नमबर वन यहां आपको क्वेस्टिन गिवन है एक्स प्लस रूट में है एक्स प्लस 5 इक्वल डू 7 इसको आपने सॉल्फ करना है और एक्स की वैल्यू फाइंड आउट करनी है फर्स्स्टिप में आपने एक्स यहां पर लिखा हुआ है तो आपने इसको शिफ्ट किया अपोजिट पर और लिखा यहां पर माइनस एक्स अब एक्वेशन इसिवाम में आ अगई ठीक है आप नेक्स स्थिप में आपने बौद साइट पर इसक्वायरिग कर देनी है अब आपने यहां पर both side squaring की तो square root से square को cancel किया तो यहां पर आपने लिख दिया x plus 5 is equal to और यहां पर 7 minus x यह formula बन गया है a minus b का whole square जो formula होता है यानि कि a square और first time यहां पर given is 7 तो आपने लिखा 7 का square फिर क्योंकि mid में sign minus यह तो formula minus का minus फिर 2 formula का A की place पर 7 put किया और B की place पर X put किया फिर आपने लिखा plus और फिर आपने लिखा X और उस पर लगा दिया है square यानि के first drum square minus 2 first drum second drum plus second drum का square अब आपने इसको simplify करना है X plus 5 is equal to 7 का square 49 फिर minus 2 sevens of 14 X and plus X square अब आपने next step में यहाँ पर भी X की drum है और यहाँ पर भी X की drum है तो आपने यहाँ पर इसको equals 2 से पहले shift कर देना है आपने यहाँ पर लिखा minus 49 फिर लिखा plus 14 X and फिर लिखा minus X square is equal to 0 अब आपने इसको आगे मजीद simplify करना है क्योंकि यहाँ extra में और यहाँ पर extra में 14 और 1 प्लस हो कि यहाँ पर answer बन जाएगा X square residues और पर बन जाएगा 15 X फिर minus 49 and plus 5 minus plus minus 49 में से अपने 5 minus लिए तो answer आजाएगा 44 is equal to 0 X square के साथ minus 10 हम positive करना चाहते हैं तो equation को हमने completely left से right पर shift किया तो यहाँ sign change हो गया X square minus 15 X plus 44 अब हमने find out करनी है यहाँ से X की value तो इसके लिए आपने इसको middle crumb को break करना है अपने पास step लिखा X square last आपने लिखा plus 44 as it is अब आपका next step लिखा है कि 44 को आपने इससे multiply करना है तो result आएगा 44 and then पिर आप 44 का LCM solve कर लें अब आपके पास prime factors आ गए 2, 2 and 11 तो यहाँ पर आपने इसको factors बनाने हैं तो आपने यहाँ लिख देना है minus 11 X and minus 4 X क्योंकि 11 और 4 plus होंगे तो बनेगा minus 15 आप आपने इन में चेक करना है कि क्या common है तो X यहाँ पर common है तो bracket में है X minus 11 और यहाँ पर आपने चेक करना है आपके पास common है minus 4 तो bracket में आएगा X minus 11 क्योंकि minus minus plus अब आपने यहाँ चेक किया कि यहाँ इसमें this is first round and this is second round तो X minus 11 दोनों में लिखा हुआ है तो आपने यहाँ लिखा X minus 11 first bracket और पर आपने यहाँ लिखा X minus 4 second bracket equal to 0 अब यहाँ आपने find करना है तो आप इसको X minus 11 equal to 0 और पर यहाँ लिखा X minus 4 is equal to 0 यहाँ आपने X find करना है तो यहाँ पर X की value आजाएगी आपके पास minus 11 को shift किया आपने यहाँ तो plus 11 और यहाँ आपने X is equal to minus 4 को फिदर shift किया तो हो गया plus 4 यहाँ solution set आगिया 11 and 4 तो आप लिख सकते है solution set is equal to 11 and 4 यही आपका answer है जो question में find out करना था यहाँ आपको second question given है इसमें given है root में आपको X minus 2 is equal to 8 minus X तो आपने यह करना है कि इस पर esquiring both sides कर देनी है और पर इसको simplify करना है और X find out कर लेना है अब हमने square root से square को cancel किया तो यहाँ पर remaining आगिया X minus 2 आपने यहाँ पर open किया यानि first trump square minus 2 formula का first trump, second trump and plus और last trump square तो आपने यहाँ पर लिखा 8 और यहाँ पर भी लिखा 8 और यहाँ पर आपने लिखा second trump X यानि और यहाँ पर भी X आपने लिखा X minus 2 is equal to 8 square means के 8 multiply by 8 64 minus 2 8 सा 16 X and plus और पर X square तो equation रहेगे 64 minus 16 X plus X square अब यहाँ प्लस X था यहाँ हो गया minus X and minus 2 था यहाँ के हो गया plus 2 equal to 0 अब यहाँ पर equation बन गई 16 X and minus X थो बन गया minus 17 X और 64 and plus 2 थो यह बन गया 66 is equal to 0 परस्टरम as it is X square plus 66 as it is अब आपने 66 calcium लेना है ठीक है जब 66 calcium लिया तो 6, 1s are 6 and 6, 1s are 6 and 11, 1s are 11 factors आगे 6 and 11 तो आप यहाँ लिखोगे minus 6 X और पर लिखते हैं यहाँ पर minus 11 X अब आपने next step में यहाँ पर देखा X common है तो ले लिया X minus 6 bracket में आगया क्योंकि X multiply by X, X square and X multiply by 6, 6X इन दोनों में आप देखें तो 11 common है आपने ले लिया पर आपने लिखा X और पर देखा minus 6 क्योंकि 11 multiply by X 11 X and minus minus plus 11 6 से multiply by तो 66 equal to 0 अब आपने first लिखा X minus 6 और पर आपने लिखा X minus 11 is equal to 0 अब आपने यहाँ पर लिखा X minus 6 equal to 0 और यहाँ लिखा X minus 11 equal to 0 तो आपने यहाँ लिखा X की value आगई plus 6 क्योंकि minus 6 plus 6 हो गया shift हो और यहाँ X equal to 11 हो गया तो यहाँ पर solution set आपका आगया 6 and 11 this is the final answer thank you for watching Allah Hafiz